Realme ने अपना एक और नया स्मार्टफोन Realme का Narzo 70 Turbo 5G को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ Realme का पॉपुलर स्मार्टफोन Realme का P1 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में थ्री थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ Realme के Narzo 70 Turbo 5G को सत्रह हज़ार नौ सौ अट्ठानवे रुपये की प्राइस में एट जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ Realme के P1 5G को चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में एट जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए तो एक तरफ Realme के Narzo 70 Turbo 5G में MediaTek का Dimensity 7300 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ Realme के P1 5G में MediaTek का Dimensity 7050 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर परफॉर्मेंस वाइज बात करी जाए तो जिस तरह इन दोनों स्मार्टफोन के प्राइस में डिफरेंस देखने को मिल जाता है, उसी तरह इन दोनों स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस में भी डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ Realme के Narzo 70 Turbo 5G का जो antutu score निकल के आता है वो सेवन लैक्स फोर्टी नाइन थाउजेंड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ Realme के P1 5G का जो antutu score निकल के आता है वो सिक्स लैक्स ट्वेल्व थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के G F X score यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ Realme के P1 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 Turbo 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड निकल के आता है, जो कि गेमिंग वाइज तो बेटर हो जाता है Realme का Narzo 70 Turbo 5G। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो प्राइस में तो थ्री थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, पर इन दोनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले के साइज और डिस्प्ले की क्वालिटी में कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि एक तरफ Realme के Narzo 70 Turbo 5G में भी 6.67 इंच की full H D plus AMOLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्टेज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme की P1 5G में भी 6.67 इंच की full H D plus AMOLED display देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अपने स्मार्टफोन का अगर आईपी रेटिंग की बात करी जाए तो उसमें तो बेटर हो जाता है Realme का Narzo 70 Turbo 5G IP65 की रेटिंग देखने को मिल जाती है। वही दूसरी तरफ Realme के P1 5G में IP54 की रेटिंग देखने को मिल जाती। दोनों स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो कैमरे के मामले में भी इन दोनों स्मार्टफोन में इतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। एक तरफ Realme के Narzo 70 Turbo 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट तो देखने को नहीं मिलता है, पर फोन के बैक कैमरे से 4K वीडियो आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ Realme के P1 5G के भी बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाती है। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ LED फ्लैश लाइट के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट तो देखने को नहीं मिलता, पर फोन के बैक कैमरे से 4K वीडियो आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। इन दोनों स्मार्टफोन के अगर सेल्फी कैमरे की बात करी जाए तो एक तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के P1 5G में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में 3000 पीस का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। फिर भी दोनों स्मार्टफोन UFS 3.1 का स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाता है। बैटरी सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो एक तरफ Realme के Narzo 70 turbo 5G में भी 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है। 45 वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के P1 5G में भी 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है। 45 वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग 15,000 रुपीज से कम के प्राइस में एक अच्छा ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सो Realme का P1 5G one of the best है। पर अगर आप लोग इससे बेटर प्रोसेसर वाला ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो Realme के Narzo 70 turbo 5G भी अपने प्राइस में बेस्ट है।